दोस्तों section 306 of the Indian Penal Code abetmenttosuicide, ये यहाँ पे इस पर्टिकुलर न्यूज में रेलेवेंस रखता है। Allahabad High Court यहाँ पे क्या बोल रहा है, जो इसका पर्टिकुलर टाइटल है न्यूज का, ये काफी कैची लगेगा आपको। Married women extremely possessive can't bear to share husband. जो इंडिया के अंदर मैरिड वुमेन है वो अपने पतियों के प्रति बहुत ज्यादा पजेसिव होती हैं और वो ये नहीं देख सकती हैं उनका पति किसी और औरत के साथ हो या उसके साथ शादी करे उसके होते हुए। तो इस रिस्पेक्ट में अगर एक वुमेन कोशिश करती है सुसाइड करने की या सुसाइड कर लेती है तो उस केस में हस्बैंड को यहाँ पे रिस्पॉन्सिबल माना जाएगा। और इस रिस्पेक्ट में रिसेंटली एक केस यहाँ पे निकल के सामने आया। अनफॉर्चुनेटली ये केस 4 साल पुराना है। 2022 में इसके रिस्पेक्ट में Allahabad High Court की तरफ से कुछ कंक्रीट बाहर निकल के आ रहा है। हुआ यह है कि एक इंडिविजुअल ने पिटीशन फाइल की Allahabad High Court में, और Allahabad High Court की अपनी पिटीशन में इस पर्टिकुलर मेल इंडिविजुअल ने यह बोला कि मेरा मेरी वाइफ के सुसाइड से कोई भी लेना देना नहीं है। लेकिन पलट के Allahabad High Court ने यह बोला कि अगर तुम अपनी वाइफ के होते हुए किसी दूसरी वुमेन से शादी करते हो तो इस रिस्पेक्ट में तुमने अपनी वाइफ को इस हद तक उकसा दिया है कि वो सुसाइड कर ले और तुम abetmenttosuicide में पूरी तरीके से रिस्पॉन्सिबल हो, उसकी मौत के लिए पूरी तरीके से रिस्पॉन्सिबल हो। ये यहाँ पे Allahabad High Court ने बोला है। अब हुआ क्या है कि ये केस है वाराणसी के एक रेजिडेंट सुशील कुमार का, और सुशील कुमार के ऊपर ये इल्जाम लगाया गया है कि इन्होंने अपनी वाइफ को उकसाया सुसाइड के लिए और सुसाइड करके वो औरत की मौत यहाँ पे हो चुकी है। असल में हुआ यह था कि 22 सितंबर 2018 को इस लड़की ने सुशील कुमार के अगेंस्ट केस दायर किया था। सुशील कुमार की वाइफ ने सुशील कुमार के अगेंस्ट केस दायर किया था। केस यहाँ पे क्या दायर हुआ था कि भाई ऑलरेडी 10 साल हो चुके थे सुशील कुमार और इस औरत की शादी हुए, ये इसकी सेकंड वाइफ थी और इस औरत को शादी के समय पता नहीं था कि सुशील कुमार ऑलरेडी एक और औरत से मैरिड है। तो पहली शादी के बारे में बताया नहीं सुशील कुमार ने अपनी वाइफ को जब उसने दूसरी शादी की, और दूसरी बीवी के होते हुए वो तीसरी बीवी के साथ शादी करने वाला था चुपके से बिना बताए। तो ओवरऑल ये सब देखते हुए एक केस फाइल किया था। देखिए 11 सितंबर 2018 को सुशील कुमार की दूसरी वाइफ को पता चला कि ये तीसरी शादी करने वाला है और उसने 22 सितंबर को यहाँ पे एफआईआर लिखवाई और उसके एक दिन बाद सुसाइड कर लिया। और साथ-साथ जो यहाँ पे पुलिस के पास जाके एफआईआर लिखवाई थी सेकंड वाइफ ऑफ सुशील कुमार ने, उसने ये भी बोला था कि पिछले 10 टू 12 इयर्स ऑफ मैरिज ने सुशील कुमार ने और उसके इन लॉज ने उसको कंसिस्टेंटली हैरेस किया है, परसिक्यूट किया है, परेशान किया है। और ओवरऑल एफआईआर में क्या-क्या केस लगाए गए थे तो भाई section 323 voluntarily causing hurt, section 379 stealing property, section 494 marrying despite having a living spouse, section 504 of the Indian Penal Code insulting deliberately, section 506 threatening. इतने सारे केस लॉस लगा दिए थे किसने? सुशील कुमार की दूसरी वाइफ ने सुशील कुमार के अगेंस्ट, और बाद में उसने यहाँ पे ओवरऑल आत्महत्या कर ली। तो सेक्शन 306 भी लागू हो गया यहाँ पे सुशील कुमार के ऊपर abetmenttosuicide.
वैसे तो देखा जाए तो कहीं ना कहीं आदमियों के अगेंस्ट बहुत सारे फर्जी केसेस भी इनिशिएट किए जाते हैं, लेकिन यहाँ पे कुछ जेन्युइन केसेस भी होते हैं जहाँ पे एक्चुअली में एक आदमी औरत को इस हद तक परेशान कर देता है कि वो सुसाइड ही यहाँ पे कर लेती है। अब ओवरऑल ये आदमी अपने आप को सेक्शन 306 से छुड़ाने की कोशिश कर रहा है। अब उसकी दूसरी वाइफ तो मर के चली गई, अब जो पहली, दूसरी, तीसरी इतनी बीवी रखे उसको दूसरी वाइफ के मरने से ज्यादा फर्क पड़ेगा नहीं। तो वो लगातार अपने आप को इस abetmenttosuicide वाले केस से बचाने की कोशिश कर रहा था और हाई कोर्ट में उसके रिस्पेक्ट में इसने पिटीशन फाइल की। अब 22 सितंबर 2018 के लगभग की न्यूज है और आज हम चल रहे हैं 2022 में। फाइनली 2022 में Allahabad High Court की तरफ से कंक्रीट निकल के आया कुछ। Allahabad High Court का यह बोलना है कि एक पॉलीगेमस मैन, मतलब एक ऐसा इंसान जो कि एक से ज्यादा शादी कर रहा है, वैसे पॉलीगेमी के रिस्पेक्ट में ऑलरेडी आज मैंने एक और वीडियो बनाई है, लेकिन वो मुस्लिम पर्सनल लॉ से रिलेटेड है। वहां पे एक रेशमा नाम की औरत ने भारत संविधान के अंदर और शरीयत लॉ के अंदर अपने आप को डिफेंड किया है और ये बोला है कि जो मेरा पति है वो मेरे होते हुए मेरी परमिशन के बिना दूसरी औरत से शादी नहीं कर सकता। खैर वो एक अलग डिफरेंट इशू है, ये यहाँ पे डिफरेंट इशू है। इस इशू के अंदर एक इंडिविजुअल की जो बीवी है उसको पता चल जाता है कि भाई चुपके से उसका पति दूसरी औरत से शादी करने वाला है, वो किसी टेम्पल में चुपचाप से शादी करने वाले हैं, ये उसकी दूसरी बीवी को पता चल जाता है और इस रिस्पेक्ट में वो जाके एक केस दायर करती है, एफआईआर दायर करती है और बाद में इसी चीज को लेकर सुसाइड कर लेती है। तो इसीलिए Allahabad High Court यहाँ पे इस प्रकार का स्टेटमेंट दे रहा है कि no Indian women can share her husband at any cost, they are literally possessive about husband. मतलब कोई भी भारतीय वुमेन अपने हस्बैंड को शेयर नहीं कर सकती, ये बहुत पजेसिव है और ये पजेसिवनेस इतनी ज्यादा होती है कि उनसे कोई सैनिटी, किसी प्रकार की मैच्योरनेस आप एक्सपेक्ट नहीं कर सकते हो। और ऐसे समय पे अगर वो कुछ गलत कर लेती हैं, सुसाइड कर लेती हैं, तो then husband will be responsible और husband will be responsible for her death. Section 306 के Charges लगेंगे और कड़ी से कड़ी सजा दी जाएगी। तो यहाँ पे सुशील कुमार लंबे नपे हैं, ना केवल ये डोमेस्टिक वायलेंस के केस में रिस्पॉन्सिबल ठहराए जाएंगे, ओवरऑल तीन-तीन शादियां करने के लिए रिस्पॉन्सिबल ठहराए जाएंगे, abetmenttosuicide और अपनी सेकंड वाइफ की जो मौत के लिए भी इनको रिस्पॉन्सिबल ठहराया जाएगा। मतलब कम से कम 15, 20, 25 साल की सजा तो इनको मिलने ही वाली है। हाँ, इस केस में ओवरऑल जो इन लॉज हैं, जो सुशील कुमार के रिश्तेदार हैं, उन्होंने जो एट्रोसिटीज की इस वुमेन के ऊपर, उसके ऊपर भी बहुत हद तक ध्यान दिया जाएगा। तो अब देखिए, इस केस के बहुत वेराइड मैनिफेस्टेशन है। आप समझिए, जो सुशील कुमार की सेकंड वाइफ है, इसने सुसाइड कर लिया है, ये यहाँ पे मर चुकी है। सेक्शन 306 abetmenttosuicide लगाया गया सुशील कुमार के ऊपर। आगे आने वाले समय में बहुत से ऐसे केसेस होंगे जहां पे हो सकता है सुसाइड ना हुआ हो, लेकिन एक वाइफ 306 के अंदर जाके केस दायर कर दे अपने पति के अगेंस्ट, मतलब सेक्शन 306 के अंदर abetmenttosuicide का केस भी फाइल हो सकता है। जरूरी नहीं है कि सुसाइड होकर मृत्यु हुई हो तभी सेक्शन 306 आप लगाओगे, एक जिंदा लेडी भी सेक्शन 306 लगा सकती है। तो there is a small, आप कह लो चांस कि यहाँ पे ओवरऑल इस पर्टिकुलर जजमेंट के कुछ मिसअप्रोप्रिएशन मतलब कि गलत प्रकार से भी इस जजमेंट का कुछ रेलेवेंट केसेस में इस्तेमाल किया जा सकता है, ठीक है ना। हर केस में आदमी गलत नहीं होता और हर केस में औरत भी गलत नहीं होती, ये केस टू केस बेसिस पे वेरी करता है। तो abetmenttosuicide के लिए हस्बैंड को रिस्पॉन्सिबल माना जाएगा। किस कंटेक्स्ट में कि एक औरत के होते हुए बिना बताए जबरदस्ती अगर एक इंसान दूसरी औरत से शादी कर रहा है तो उसको सेक्शन 306 के अंदर रिस्पॉन्सिबल माना जाएगा। ओवरऑल यहाँ पे एफआईआर में सेक्शन 306 को भी वैलिड माना जाएगा। ये यहाँ पे बोला है इलाहाबाद की हाई कोर्ट में। तो सेक्शन 306 यहाँ पे याद रखिएगा। और बाकी वुमेन एम्पावरमेंट के रिस्पेक्ट में कुछ और सेक्शंस यहाँ पे पता चले होंगे, 323, 494, 379, 504 और 506। Thank you for watching friends. Video को लाइक और शेयर करके जाइएगा, इंस्टाग्राम पे फॉलो कर लीजिए, Telegram Group ज्वाइन कर लीजिए, हो सके तो सुपर thanks का बटन दबाएँ, नीचे एक्टिव हो रखा है, और ज्वाइन बटन दबा के भी हेल्प कर सकते हैं। Have a great day friends. Video को ज्यादा से ज्यादा लोगों के साथ लाइक और शेयर करिएगा ताकि यूट्यूब रिकमेंडेशंस में इस पर्टिकुलर वीडियो को प्रमोट करे। Have a great day, good.